Hello everyone, today we will discuss our next topic that is mode of transmission of virus. Means जो virus है वो फ्रॉम इन्फेक्टेड पर्सन या इन्फेक्टेड थिंग या इन्फेक्टेड, अ, जो सोयल है या इन्फेक्टेड प्लेस से कैसे एक नॉन इन्फेक्टेड living organisms तक जाता है, तो किस तरीके से जाता है इसको स्टडी करते हैं हम। For it transmission virus is depend upon an external carriers which may be living और non-living. तो लिविंग मतलब जैसे कोई ऑर्गेनिज्म है, non-living यानी मतलब कोई सोयल से जा रहा है या फिर टच से जा रहा है, किस तरीके से जा रहा है, वो कैरियर्स के साथ जाता है, अपने आप से नहीं जाता। The living agencies are called vectors. Mainly the transmission is depend upon the nature of host organism. Some of important notes are given below. First is airborne transmission. Airborne transmission means क्या होता है? Virus cause respiratory infection as transmitted by means किस तरीके से, एयर के द्वारा। एयरबोर्न मतलब जैसे कि ड्रॉपलेट से जा रहा हो। Minute droplets expelled from mouth और nose of the infected person can easily be inhaled. मतलब जो इन्फेक्टेड पर्सन होता है, जब क्या होता है वो छींकता है तो उससे क्या होता है, माइन्यूट ड्रॉपलेट्स जो होते हैं वो एयर में आ जाते हैं, वो ड्रॉपलेट फिर क्या है इनहेल्ड कर ली जाते हैं हेल्दी पर्सन के द्वारा, तो उसमें क्या है वो Transmission इस तरीके से हो गया। This droplet nuclei contain a large number of virus particle lead to the further infection of the healthy person. Influenza virus, smallpox virus और polio virus are transmitted through this mode. Next one is transmission by the touch. It is a common method of transmission in many plant viruses like tobacco, tobacco mosaic virus. मैंने आपको जब इसका डिटेल स्ट्रक्चर बताया था और डिटेल इसकी हिस्ट्री के बारे में बताया था, तब मैंने बताया था कैसे ये ट्रांसमिट होता है सिगार से, सिगरेट से, या फिर कैसे कि plant जो होता है उसको एक, एक बार टच करेंगे हम और फिर हेल्दी plant को टच करेंगे तो वहाँ से भी Transmission चला गया, तो टच से जा रहा था। एंड पोटैटो virus एक्स भी इसी तरीके से ट्रांसमिट होता है। Plant grow very close to each other in the field of the rub against each other in strong breeze cause the abortion. मतलब कि जब, जब क्या होता है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्या होती है हवा चल रही होती है उस टाइम पे वो एक plant आपस में रब करेंगे तो रबिंग की वजह से भी Transmission हो जाता है। This cell shape come in contact and virus are transmitted to the healthy person, healthy plant. This may happen even by the hands और the implemented of the workman. Food and mouth disease virus of animal and many another are transmitted through this contact. तो उसके अलावा जो कॉन्टैक्ट के अगर हम टच की बात करें तो ग्राफ्टिंग करते हैं उस टाइम पे भी इस तरीके से Transmission हो जाता है। Next one is seed transmission. Infected seed carrying the virus particle in their seed coat, endosperm, embryo can produce the infected plant. Tubers, rhizome, cone, bulbs, cutting are used for vegetative propagation, also produce the infected plant if taken from infected plants.
तो क्या बोल रहा है, ये जो सीड होती है, सीड में क्या होता है, सीड कोट होता है, एंडोस्पर्म होता है, एम्ब्रियो होता है, उनके अंदर भी virus क्या होता है, मिल सकता है। जो इन्फेक्टेड सीड होता है उसमें virus होता है। तो जब हम क्या करते हैं, उस सीड को ग्रो करते हैं तो उससे जो plant बनेगा वो सारे plant कैसा होगा, इन्फेक्टेड होगा, उसकी हर एक सेल में virus चला जाएगा। फिर उस उसके जब हम किसी वेजिटेटिव पार्ट को लेते हैं, जैसे ट्यूबर राइजोम को लेंगे, उससे क्या करेंगे, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन कराएँगे, तो उस वेजिटेटिव पार्ट से भी जो plant बनेगा वो भी इन्फेक्टेड ही बनेगा। Next is transmission through the nematodes. Nematodes होते हैं जैसे लोंगिडोरस हो गया, ये क्या है, virus कंटेंट होते हैं, इनके अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट में। जब इरीगेशन के टाइम पे ये एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाते हैं तो क्या करते हैं, साथ में virus को भी लेके चले जाते हैं टुवर्ड the healthy plant की तरफ। नेक्स्ट है transmission थ्रू द इंसेक्ट। ये ना कुछ आपको वेक्टर्स दे रखे हैं, मतलब कुछ इंसेक्ट, निमेटोड, फंजाई दे रखी हैं जो क्या करते हैं, पर्टिकुलर virus को ट्रांसमिट करते हैं। जैसे माइजस है, एक एफिड है, ये क्या करेगा, पोटैटो लीफ रोल virus को क्या करती है, ट्रांसमिट करती है। इसी तरीके से निमेटोड की अगर बात करें तो क्या है, जेफेनिमा है, ये क्या करेगा, ग्रेप फैन लीफ virus को ट्रांसमिट करती है। नेक्स्ट, इसमें transmission of virus में ये किस तरीके से करेगी, तो ये virus है यहाँ पर जो इंसेक्ट्स हैं, इंसेक्ट यहाँ पर एक्ट करेंगे एज ए वेक्टर की तरह। वेक्टर क्या होता है, जो लेके जाता है from one point to another point, जो एजेंसी लेके जाएगी उस एजेंसी को आप क्या बोलते हो, वेक्टर बोलते हो। Some of the important vector are the leaf hoppers, fly beetles, aphids, white flies, thrips, scale insect. When the insect sucks the sap from the infected plant, क्या करेगा, जब इंसेक्ट जो होता है वो सैप को क्या करेगा, सक करेगा इन्फेक्टेड plant से, तो वो virus भी साथ में सक कर लेगा, और तो virus जो होते हैं वो अटैच कर जाते हैं और किसके, जो इंसेक्ट होता है उसके माउथ पार्ट्स के साथ में, स्टाइलेट्स के साथ में, और एंटर कर जाएँगे उसके सलाइवरी ग्लैंड में। जब वही इंसेक्ट किसी हेल्दी plant के पास जाएगा तो वहाँ पर इसको ट्रांसमिट कर देगा virus को। नेक्स्ट है फंगल ट्रांसमिशन। काइडिड्स लाइक ओल्फेडियम है, serve as a vector for many viruses. Tobacco necrosis virus is transmitted by the Olpidium brassicae. And जिस तरीके से क्या है, कुछ फंगल्स भी ऐसे होते हैं जो एज ए वेक्टर की तरह काम करती हैं। Next is transmission through the pollen grains. Infected जो plant होगा उससे जो पोलन ग्रेन्स बनेंगे वो भी इन्फेक्टेड ही होंगे। जब वो पोलन ग्रेन क्या करेंगे, हेल्दी plant की, हेल्दी plant के ऊपर जाके क्या करेंगे, पोलिनेशन के दौरान जाएँगे, तो वहाँ पर क्या करेंगे, जो सीड बनेगी वो सीड virus कंटेंट बनेगी। तो इस तरीके से पोलन ग्रेन भी ट्रांसमिट करता है। Another mean of the transmission क्या हो सकते हैं, इंजेशन ऑफ कंटेमिनेटेड फूड, जैसे इन्फेक्टेड जो plant पार्ट है उसको खाने से, by the insect, soil borer, wild disease through the soil micro organism, natural grafting occur through the cuscuta plant, weed and wild plant, artificial inoculation through the injection. उस पर ये अनदर वे है कि इन तरीकों से भी क्या है virus ट्रांसमिट किया जा सकता है। और ट्रांसमिट बाय the smoker, जो मैंने बताया था टीएमवी का, वहाँ पर सिगरेट और सिगार्स का बताया था ना कि उस सिगरेट के अंदर क्या डाली जाती है, टोबैको डाला जाता है, तो वो टोबैको में अगर virus है तो वो भी ट्रांसमिटेड होगा। तो TMV is easily transmitted by fingers of the smokers and also by the unburnt piece of the cigar, cigarette, bidis etcetera.
नेक्स्ट है अब जो है symptoms of viral plant disease, जो plant है जिसके ऊपर virus जा चुका है तो उस virus की वजह से क्या क्या symptoms plant पे दिखेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि इस plant में जो ये डिजीज़ है पर्टिकुलर ये virus की वजह से है। जो भी Symptoms होंगे वो कुछ करेक्टरिस्टिक्स दिखाई देंगी, करेक्टरिस्टिक सिम्टम हमें दिखाई देंगे, जैसे कि virus जो इन्फेक्टेड होती है उनकी ग्रोथ में कम, कमी आ जाती है, विगरस और क्रॉपिंग पावर ऑफ plant. तो virus में भी प्राइमरी virus हो सकता है और सिस्टमेटिक। प्राइमरी virus वो होता है जो किसी एक जनरल एरिया तक ही रिस्ट्रिक्टेड रहता है, जहाँ पर उसने इन्फेक्ट, जहाँ से उसने plant में एंट्री किया सिर्फ वहीं पर इन्फेक्शन काज करेगा। Primary infection is restricted to the certain area generally at और near the point of entry. और सिस्टमेटिक जो virus होता है, सिस्टमेटिक जो इन्फेक्शन होता है वो, वो होता है जो स्प्रेड कर जाता है थ्रू आउट the plant, जहाँ पे एंट्री किया वहाँ से लेके पूरे plant के अंदर ही वो स्प्रेड कर जाएगा। Systematic infection soon spread throughout the host plant. External manifestation of these infection are called symptom. भी एक्सटर्नल अपीयरेंस होना इस virus की वजह से उनको आप क्या बोलते हो, symptom, which may or may not be specific but help in the diagnosis of the disease. Plant disease caused by virus are mostly systematic in, uh, nature. The entire plant may be infected but the symptoms are produced only upon the few organs, mostly leaf, but other organs such as root, shoot, floral organ may also symptom as well. भी स्टार्टिंग में तो क्या होता है लीफ से ही प्राइमरी तो लीफ पे होता है ज़्यादातर, बाकी उसके अलावा जो रूट, शूट, फ्लोरल ऑर्गन है उनमें भी आपको सिम्टम देखने को मिल सकता है। अब जो ये symptoms होते हैं इनको हमने कोई ना प्रॉपर एक टर्म दी हुई है कि अगर येलो हो जाती है तो लीफ उसको क्या बोलोगे, तो उन टर्म्स को हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो some common important common symptom of viral disease are, first is chlorosis. Chlorosis के अंदर क्या होगा, when whole leaf become yellow colour की हो जाएगी। मोज़ेक, मोज़ेक में क्या होगा, appearance of the light green and yellow patches on the leaf. जो लीफ होती है उस पर लाइट ग्रीन और येलो पैचेस से आपको दिखाई देने लग जाएंगे, तब आप बोलोगे मोज़ेक डिजीज हुई है। Next is vein clearing. Vein clearing में क्या होता है, वेन्स और वेनलेट्स होती है वो येलो कलर की रहेंगी, बाकी अंटायर सरफेस जो ग्रीन रहेगा लीफ का। जो लीफ है तो लीफ में क्या ये वेन है और छोटी छोटी क्या होती है वेनलेट्स होती हैं, तो ये वेन और वेनलेट्स है ना ये सिर्फ क्या रहेंगे आपकी येलो कलर की रहेंगे, बाकी पूरी की पूरी लीफ कैसी रहेगी, ग्रीन रहेगी। जबकि वेन ब्लेंडिंग के अंदर क्या रहेगा, जो पूरी लीफ है वो येलो कलर की हो जाएगी, लेकिन वेन्स एंड वेनलेट्स है वो ग्रीन ही दिखाई देंगी। नेक्स्ट is डिसोर्टेशन। इसमें क्या होगा, leaf exhibit symptom like rolling, crimping, crinkling with reduction of lamina, छोटा हो जाएगा लैमिना और उनमें क्या है रोलिंग वगैरह का फिनोमिना शो होगा। And sometime leaf may become narrow like rat tail, tobacco leaf curl. Next is enation. Enation में क्या होगा, hair like out growth appear on the leaf leading to reduction of the leaf growth की क्या होगी, लीफ ग्रोथ की हाइट छोटी रह जाएगी क्योंकि उस लीफ के ऊपर से कुछ हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स क्या है अपीयर हो जाएंगे।
Next is leaf, little leaf, leaf जो छोटी हो सकते हो, रोस्टेड लाइक स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं, सारी सारी लीफ मिलके ऐसा एक स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन करेंगे, सर्कुलर स्ट्रक्चर, ठीक है, उसको आप क्या बोलते हो, रोस्टे। Next is stunning. Stunting में क्या होगा, रिडक्शन हो जाएगी, हाइट छोटी रहेगी plant की, जैसे बंची टॉप ऑफ बनाना जो डिजीज़ है उसकी वजह से क्या होता है कि हाइट छोटी हो जाती है plant की। Next is break. Petal show the variegated appearance, if they turn green it called vicariance, ठीक है, virescence sorry. Next is tumour. Outgrowth produce on the leaf और root due to the uncontrolled division and growth of the cell, उसको बोलते हैं ट्यूमर। तो virus ट्यूमर भी काज कराते हैं। विच ब्लूम, ये डिजीज आपको याद रखनी है, ये पूछी जाती है। विच ब्लूम में क्या होगा, एक compact structure formed due to shortening of internode, reduction leaf size and their abnormal growth. इसमें क्या होगा, लीफ का साइज छोटा हो जाएगा और जो इंटरनोड्स होते हैं ना, दो नोड्स के बीच का एरिया, ये उसमें क्या होगा, इंटरनोड्स की हाइट भी छोटी रहेगी और एबनॉर्मल ग्रोथ होगी plant की, तो उसका आप बोलते हैं विच ब्रूम। जैसे विच का मतलब क्या होता है, चुड़ैल होती है ना, चुड़ैल के जैसे झाड़ू होते हैं उसकी तरह दिखने लग जाता है। Next is your ring spot. Ring spotting में क्या होगा, द क्रोनिक और necrotic spot appear on the surface of the leaf in the form of ring like around a central spot. Breaking of the blossoms, premature falling of the fruit and flower, क्या virus की वजह से होती है। In general many symptoms may appear simultaneously in the plant, a single virus may produce widely different symptom on the different host plant के ऊपर। अब हम prevention कैसे कर सकते हैं, कंट्रोल कैसे किया जा सकता है इन plant viruses के ऊपर, तो फ-, कुछ तरीके की हमने क्या किए हैं प्रिवेंट और कंट्रोल करने के लिए डिजीज़ को, कुछ अलग-अलग प्रोसीजर है। जैसे फर्स्ट is quarantine. जैसे आजकल कोरोना virus हो रहा है तो हम क्वारंटाइन कर रहे हैं। क्वारंटाइन में क्या कर रहे हैं, हम एक ही प्लेस पर है जहाँ पर हम हैं, हम ज़्यादा मूव नहीं कर रहे, लोगों के कॉन्टैक्ट में नहीं आ रहे। इसी तरीके से क्या करना है, quarantine law should be strictly applied on the import of plant material. जो plant मटेरियल हम दूसरी कंट्री से लेते हैं, वहाँ से जब हम अपनी कंट्री में लेते हैं तो एक बीच में प्रोटोकॉल होता है कि plant को आपने प्रॉपर चेक करना है, उसकी एक तो जनरेशन को उगा के देखना है, उस देखना है कि कोई सिम्टम अपीयर तो नहीं हो रहा virus में, कोई रिसेसिव virus तो नहीं है, जो कोई जीन में म्यूटेशन तो नहीं किया है। तो वो क्वारंटाइन के जो लॉज होते हैं उनको प्रॉपर से फॉलो करना चाहिए जब हम plant को दूसरी कंट्री से इम्पोर्ट करते हैं, ताकि अवॉइड कर सके entry of any disease source from outside. Next is destruction of the alternative host. जो अल्टरनेटिव होस्ट होते हैं, जैसे कुछ plant के मैंने बताया कि इंसेक्ट से क्या करते हैं, मूव करता है इंसेक्ट के थ्रू, तो हम क्या करेंगे, इंसेक्ट को ही, अ, क्या करेंगे, किल करने की कोशिश करेंगे जो उस पर्टिकुलर virus को क्या कर रहा था, ट्रांसमिट कर रहा था। And weed should be destructed to control the spread of viral disease. Next है roofing. इन्फेक्टेड और सस्पेक्टेड plant should be removed by field और बर्न। बर्न हम जो शेष अवशेष बच जाते हैं ना प्लांट्स के जो पीछे से उनको क्या कर देते हैं, ब्रंट कर देते हैं। Next is chemotherapy. Certain chemical are found to be effective agents some viral planted like the hydroquinone, sodium thiosulphate, thiouracil, urea, catechol. ये कुछ ना डिजीज के लिए क्या है, कुछ ड्रग्स हैं, कुछ केमिकल्स हैं जो पर्टिकुलर virus को किल कर देते हैं। नेक्स्ट है आपका इस सम आपको क्या दिखा रखा है, जैसे कि कुछ plant डिजीज और उसके सिम्टम, जैसे टीएमवी है उसकी वजह से plant में कौन सी डिजीज होगी, टोबैको मोजाइक virus, और उसका सिम्टम क्या रहेगा, क्लोरोसिस ऑफ लीफ अकर, मतलब लीफ येलो कलर की हो जाती है। इसी तरीके से अभी मैंने आपको एक एक टर्म का बारे में, नेक्रोसिस क्या होता है, क्लोरोसिस, इसलिए पहले वहाँ पर बताई क्योंकि यहाँ पर ये वर्ड यूज है। तो इस टेबल को आप अच्छे से कर लीजिएगा, कौन से virus की वजह से कौन सी पर्टिकुलर डिजीज होती है और उस, उसके क्या सिम्टम दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है ड्रग की हमने बात कर ली, कुछ इंटरफेरॉन। बॉडी सेल क्या करती है, प्रोड्यूस करती है virus के खिलाफ डिफेंस में एंटीवायरल डिफेंसिव प्रोटीन्स, उनको आप क्या बोलते हो, इंटर क्या इंटरफेरॉन्स बोलते हो। It is used for the antiviral therapy. Introns and interferon is used in leukaemia. Interferons are being synthesized through the recombinant DNA technology से भी क्या है सिंथेसिस कर सकते हैं। Virus resistant varieties by production of resistant variety, resistant variety होंगे मतलब virus उस पर अटैक करेगा तो उस वैरायटी को कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा। तो क्या है virus रेजिस्टेंट वैरायटी को भी हम बना के क्या है इस डिजीज़ को मिनिमाइज कर सकते हैं। डिस्ट्रक्शन ऑफ डिजीज plant, जो डिजीज plant हमें एक पता चल गया पूरी फील्ड में एक plant हमें स्टार्टिंग में दिखाई देगा कि इस plant पे virus है, virus का अटैक है थ्रू उसके Symptoms के थ्रू, तो वो किसी और plant के कॉन्टैक्ट में जाएगा तो उसको भी डिजीज़ करेगा, तो हम क्या करेंगे उसको पहले वहाँ से हटा के और उस plant को क्या करेंगे जला देंगे या फिर उसको किसी भी तरीके से मिट्टी के अंदर दबा देंगे ताकि वो virus उससे अदर हेल्दी प्लांट्स में।